नमस्कार, News 24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आशुकेश तिवारी और मेरे साथ है sukesh ranjan, और आप News 24 का खास कार्यक्रम देख रहे हैं 24 की race batayenge sukesh। आज की 24 की रेस में बात होगी राजस्थान को लेके, क्योंकि राजस्थान में कांग्रेस ने आज अपना घोषणा पत्र जारी किया है। हालांकि ashok gehlot ने कुछ दिन पहले 7 गारंटीज बताई थी, जिसमें उन्होंने 7 योजनाओं के बारे में बताया था। उसके बाद से आज प्रॉपर एक घोषणा पत्र जारी किया गया है चुनाव से ठीक 4 दिन पहले, और बहुत से वादे किए गए हैं। और उसमें सबसे जो बड़ा वादा है, जो सबका ध्यान केंद्रित करता है, वो किसानों को लेके है। कांग्रेस ने बोला है कि वो स्वामीनाथन कमेटी की जो रिपोर्ट थी उसको लागू करेंगे राजस्थान में, और एक एमएसपी तय किया जाएगा, और उस एमएसपी के नीचे कोई भी व्यक्ति या फिर कोई भी व्यापारी किसानों से वो सामान नहीं खरीद सकेगा। लेकिन इसके ऊपर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। बोला जा रहा है कि एमएसपी केंद्र सरकार का मसला है, केंद्र सरकार एमएसपी तय करती है, राज्य सरकार कैसे तय कर सकती है? अगर आप कर भी सकते हैं तो आप बोनस दे सकते हैं किसानों को, आप एक प्राइस तय कीजिएगा, उस प्राइस के ऊपर से सरकार बोनस दे सकती है। सर, आप इस सबसे पहले इस वाले <coughs> बदलाव को या फिर फैसले को या फिर घोषणा को कैसे देखते हैं?
देखिए, एग्रीकल्चर स्टेट सब्जेक्ट है, तो एमएसपी को लेकर वो कानून बनाना चाहे तो बना सकते हैं।
जी।
परंपरा यह है, परिपाटी यह है कि एमएसपी केंद्र की सरकार तय करती है, उसके लिए कमेटी होती है जो तय करती है कि एमएसपी क्या होगी। सारे स्टेट्स में उसी दाम पे 23 फसलों पे एमएसपी लागू है, जो भी खरीदारी होती है उसी दाम पे खरीदा जाता है जो गवर्नमेंट खरीदती है।
हम्म। दाम पर।
अगर आप मार्केट में बेचते हैं तो आप ज्यादा दाम पे बेच सकते हैं, आप कम दाम पे बेच सकते हैं, वो अलग मसला है। इसलिए बार-बार प्रोक्योरमेंट पे बात होती है कि एमएसपी तो सरकारें तय कर देती हैं, खरीदारी कितनी करती है, प्रोक्योरमेंट कितनी करती है। शांता कुमार बहुत बड़े नेता थे भाजपा के, उनकी एक कमेटी थी, उनकी रिपोर्ट ये कहती है, जहां तक मुझे ठीक से याद है, 6% टोटल प्रोड्यूस का 6% ही सरकारें प्रोक्योर करती है। ये कुछ साल पहले की बात है, अब बढ़कर वो शायद 10% के आसपास हो गया है। तो सबसे बड़ा इश्यू है कि ये चुनावी, चुनावी झुंझुना तो नहीं है।
हम्म।
हम एमएसपी के लिए नए कानून बनाएंगे, एमएसपी पे कानून बनाएंगे।
कानून
कानून बनाना मेरी समझ में, मैं फिर से बताऊं दर्शकों को कि एग्रीकल्चर चूंकि एक स्टेट सब्जेक्ट है, वो एक कानून बना सकते हैं।
ठीक।
जब कानून नहीं भी बनाया था छत्तीसगढ़ ने, तो उन्होंने किसानों से जो
हम्म।
धान लिया, क्योंकि वो धान का कटोरा है, धान ज्यादा होता है वहां, तो वो बढ़े हुए कीमतों पे लिया।
धान।
चौदह में जब ये सरकार आई थी मोदी की, तो उन्होंने ये तय किया था कि एमएसपी के ऊपर अगर आप किसानों को देते हैं, प्रोक्योरमेंट का पैसा अगर देते हैं, तो उसमें सारी जो जिम्मेदारी है, देनदारी है, वो स्टेट गवर्नमेंट की होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट वो वहन नहीं करेगी।
हम्म।
और इसीलिए ये मानकर चला गया कि गवर्नमेंट ने जो एमएसपी तय किया है उसी पे खरीदारी होगी। छत्तीसगढ़ ने ये परंपरा तोड़ी।
जी।
पिछली बार bjp, मैं पहले कह चुका हूं, at the cost of repeating कहता हूं कि पिछली बार bjp भी चाहती थी कि वो भी बोनस का ऐलान, ऐलान करे, उसने पहले नहीं दिया, ये घोषणा करे कि हम पहले वाला भी देंगे, आगे भी देंगे।
जी।
केंद्र सरकार तैयार नहीं हुई, नरेंद्र मोदी इसके लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि वो फिस्कल प्रूडेंस देखना चाहते थे कि भाई ऐसे में तो खजाना खाली हो जाएगा।
जी।
लेकिन जो ये कट थ्रोट कंपटीशन है आज की तारीख में, उसने सभी दलों को मजबूर कर दिया है कि वो कुछ ऐसी घोषणाएं करें। और एक लिहाज से मैं इसको ठीक भी मानता हूं कि अब इश्यूज पे बात हो रही है।
जी बिल्कुल।
आप किसानों को अल्योर करने के नाम पे, उनका वोट लेने के लिए ही सही, आप किसानों की बात कर रहे हैं, आप एमएसपी पे कानून लाने की बात कर रहे हैं।
बात कर रहे हैं,
सेंट्रल गवर्नमेंट ये कानून नहीं लेकर आ रही है, जिसको लेकर बहुत आंदोलन हुआ। कृषि कानून तो वापस हो गए, लेकिन जो एमएसपी को लेकर कानून बनाने की एक बड़ी मांग थी वो अभी तक पूरी नहीं हुई है। स्टेट गवर्नमेंट राजस्थान की कहती है कि हम एमएसपी पे कानून बनाएंगे।
बनाएंगे।
bjp ये कहती है कि 6000 जो सम्मान, किसान सम्मान निधि केंद्र सरकार दे रही है, हम स्टेट में 12000 देंगे, मतलब 6000 वो ऊपर से स्टेट गवर्नमेंट देगी।
बारह हजार
तो ये कम से कम किसानों की बात हो रही है। बहुत दिन से ये चर्चा है। उसने, उन्होंने कहा है कि स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशें लागू करेंगे।
हम्म। कि सिफारिश लगा कर।
वैसे स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशें जब कांग्रेस की यूपीए सरकार थी उस वक्त आ गई थी, उसमें से बहुत सारी सिफारिशें लागू भी हुई थी, लेकिन जो मेजर सिफारिश थी, जो महत्वपूर्ण सिफारिश थी, उसमें से कुछ इस सरकार ने लागू की, कुछ इसने भी नहीं की।
हाँ।
इसने भी हाथ खड़े कर दिए नरेंद्र मोदी सरकार ने कि ये हम नहीं कर सकते। दर्शकों को ये जानना जरूरी है, थोड़ा टेक्निकल है लेकिन बताना चाहिए, ताकि उनकी थोड़ा जो जानते हैं वो बड़ी अच्छी बात है, नहीं जानते हैं उनको जानना चाहिए।
जी। बिल्कुल।
ये दो टर्म बहुत सुनते होंगे, A two plus F L and C two plus fifty percent. जो सिफारिश है स्वामीनाथन आयोग की वो C two plus fifty percent है। अब इसको थोड़ा समझना पड़ेगा कि C two plus fifty percent क्या है।
जी।
तो वो जो पूरा कॉस्ट आता है उस कॉस्ट में पचास फीसदी और, अब पूरे कॉस्ट में क्या है, आप जब खेती करने जाते हैं तो उसके लिए खाद, बीज, ये तमाम चीजें आप लगाते हैं, उसमें आप अपनी मेहनत लगाते हैं,
हम्म। जी हाँ, लगती है, हाँ। जी।
उनको लैंड का, जमीन का किराया भी मिलना चाहिए, वो भी इंक्लूड होना चाहिए।
जी। जी।
तो उसमें मेहनताना आएगा, जो उसके परिवार के लोग लगे हैं उसमें सारे उन सबका मेहनताना हो गया, उसमें लैंड का जो
रेट मतलब बेसिकली रेंटल रेट होगा।
रेट हुआ वो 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 तय हुआ, उसमें जो खाद लगा, बीज लगा, मतलब कुल मिलाकर उसको आ, उस लागत पे पचास फीसदी और सी टू प्लस फिफ्टी, मतलब उसको कॉस्ट कॉम्प्रिहेंसिव कहते हैं।
बीज लगा। टू प्लस फिफ्टी। हम्म।
और उसमें फैमिली लेबर भी आ गया जो मैंने आपको बताया,
जी।
जितनी भी पूंजी, जितने प्रकार की पूंजी लगी वो, और उस पे पचास फीसदी।
हाँ, लगी। समझिए।
इस सरकार ने भी सी टू प्लस फिफ्टी लागू नहीं किया है, A two plus F L लागू किया है।
फिफ्टी।
अब ये A two plus F L क्या है? A two plus F L है वास्तविक लागत, वो उसमें मेहनताना है,
हम्म।
लेकिन जमीन का जो
किराया भाड़ा होगा वो। हाँ, मतलब जो भी टर्म दे दीजिए।
हम उसको जो भी आप टर्म इस्तेमाल करें उसको उसको शामिल नहीं किया गया है, उसमें सिर्फ बीज, खाद इनको शामिल किया गया है।
हम्म हम्म। मजदूरी वगैरह।
तो बड़ी मांग किसानों की ये रही है कि A two plus F L जो है वो हमारी मांग को पूरा नहीं करता है। स्वामीनाथन आयोग ने तो C two plus fifty percent कहा था और इस सरकार ने कहा था कि हम दोगुनी करेंगे आय।
हम्म।
तो सरकार को स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों पर भी जब बात की थी तो C two plus fifty percent दीजिए, C two plus fifty percent ये नहीं दे सकते, ऐसा सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट में भी कहा है सरकार ने।
कहा गया।
तो पूरा मामला वहां फंसा है और किसानों का एक बड़ा वोट बैंक, राजस्थान की आबादी कितनी है?
जी।
राजस्थान की आबादी करीब छह करोड़ के आसपास, 2011 की जनगणना के हिसाब से 6 करोड़ से थोड़ी ज्यादा थी। अभी एक रफ एनालिसिस है कि करीब 8 करोड़ के आसपास राजस्थान की आबादी है।
राजस्थान की आबादी
इसमें करीब 1 करोड़ परिवार ऐसे होंगे
जो खेती जीवित मतलब जी।
जो खेती पर निर्भर है, करीब 90 लाख के आसपास परिवार ऐसे हैं, मतलब 60% से ज्यादा आबादी वो खेती किसानी में लगे हुए हैं।
जी।
तो ये एक बड़ा चंक है, एक बड़ा वोट बैंक है। और चूंकि 6000 किसान सम्मान निधि ने काम किया है, इसलिए bjp ने बहुत क्लेवरली अल्योर करने के लिए उसने उसको दोगुना कर दिया है कि स्टेट गवर्नमेंट 6000 और देगी, मतलब हम 12000 देंगे।
हम्म।
और इसी को देखते हुए पहले इन गारंटियों में, कांग्रेस की गारंटियों में यह चर्चा नहीं थी एमएसपी की,
जी जी।
लेकिन अब कांग्रेस ये लेकर आई है कि हम एमएसपी तय करेंगे, उसके लिए कानून बनाए में स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों के तहत हम किसानों को बेनिफिट देंगे।
सर एक बात और कि जैसे bjp ने भी अपना मैनिफेस्टो जारी किया तो हमने बात भी की थी उस दिन, उसने भी बोला कि हम एमएसपी पे तो आपसे चीजें खरीदेंगे खरीदेंगे, उसके अलावा हम आपको बोनस भी देंगे। मतलब बेसिकली आज अनाउंस हो गया कि हम एक लॉ बनाएंगे। एक ये कि क्या वो लॉ बना सकते हैं, एक मतलब स्पेसिफिक जवाब चाहिए कि चलिए ठीक है आप एमएसपी में कुछ छेड़छाड़ नहीं कर सकते, वो केंद्र सरकार तय करती है, लेकिन आप एक लॉ लेके आएंगे कि आप इससे ऊपर या फिर इससे नीचे नहीं खरीद सकते। और दूसरा क्या कि कांग्रेस ने ये जो दाव चला है वो कहीं 2024 को देख के भी चला है, क्योंकि इतना बड़ा जो किसान आंदोलन हुआ था, केंद्र सरकार को झुकना पड़ा, बिल वापस लेना पड़ा, और खासकर में जब स्वामीनाथन कमेटी की बात की जा रही है, काफी टाइम से किसानों की मांग भी है, तो क्या इससे 2024 के प्लान में भी देखे कांग्रेस के लिए?
नहीं, पहला सवाल आपने कहा कि ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते।
हाँ,
मैं पहले कह चुका हूं कि मेरी लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग ये बताती है कि एग्रीकल्चर स्टेट सब्जेक्ट है, वो चाहे तो इसको लेकर कानून बना सकते हैं।
तो इस पे बना सक, ठीक है,
अब दूसरी बात आप कह रहे हैं कि क्या 2024 में एक नजीर पेश करना चाहती है कांग्रेस?
हाँ।
कांग्रेस ये करना चाहेगी। कांग्रेस इसलिए करना चाहेगी क्योंकि उसे लगता है कि इतना बड़ा किसान आंदोलन हुआ, उसके बाद उत्तर प्रदेश के चुनाव हुए और सबसे ज्यादा मुखर तरीके से पंजाब, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के किसान ही इसमें जुटे हुए थे और खासतौर पे ये वेस्टर्न यूपी जो बेल्ट था उसके किसान सरकार के विरोध में जमे हुए थे, खड़े थे।
जी, जमे बिल्कुल
लेकिन जब चुनाव हुए तो वांछित सफलता विपक्ष को नहीं मिली।
नहीं, नहीं मिल,
समाजवादी पार्टी, आरएलडी ये सब मिलकर चुनाव लड़े थे, लेकिन वो सफलता उनको हासिल नहीं हुई। bjp वेस्टर्न यूपी बेल्ट, जो किसानी, खेती किसानी का बेल्ट कहा जाता है वेस्ट यूपी को, वेस्टर्न यूपी को, उसमें भी bjp ने अच्छा परफॉर्म किया। तो वो सीधा सीधा ट्रांसलेट नहीं करता है कि अगर किसान आपसे नाराज है और यूं कहें कि अधिकतर जाट बिरादरी के लोग थे कि जाट आपसे नाराज है, इसका मतलब किसान नाराज है, ऐसा नहीं।
हम्म, जी,
तो इसको सीधे तौर पे भाजपा नुकसान में रहेगी ऐसा कहना गलत होगा।
मतलब गलत होगा, हाँ।
लेकिन विपक्षी पार्टियां क्या चाहती हैं? विपक्षी पार्टी उसमें सेंध लगाना चाहेगी।
बिल्कुल।
विपक्षी पार्टी एक मॉडल ऐसा दिखाना चाहेगी स्टेट में कि ये हमने स्टेट में किया है, हम केंद्र में भी कर सकते हैं। याद करिए 2019 जब न्याय योजना लेकर rahul gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने कहा कि बहत्तर हजार रुपया हर परिवार को मिलेगा, गरीब परिवार, बहत्तर हजार मतलब छह हजार रुपए महीना।
जी,
और बहुत है, मतलब कैलकुलेशन, परम्यूटेशन, कॉम्बिनेशन बिठाने के बाद इकोनॉमिकली वायबल है कि नहीं, बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट उस पर बैठे और उसमें देश के बड़े इकोनॉमिस्ट से लेकर विदेश के बड़े अर्थशास्त्री लगे थे और ये कांग्रेस पार्टी कन्विंसिंगली कह रही थी कि ये किया जा सकता है, ये डूएबल है, क्योंकि जीएसटी ने कमर तोड़ दी है, छोटे उद्योग बंद हो गए हैं, तो लोगों के हाथ में पैसा आना चाहिए, जाना चाहिए, और वो पैसा जब रोटेट होता है सोसाइटी में तो इकोनॉमी का चक्र घूमता है, इकोनॉमी हमारी पटरी पे आती है।
हम्म, बैठे। पॉसिबल है। हम्म। नोटबंदी जाना। जी।
लोगों ने उस पर विश्वास नहीं किया, 6000 महीने पे विश्वास नहीं किया, 6000 साल पे विश्वास किया।
ले
अब कांग्रेस पार्टी स्टेट्स में इसको लागू करके एक मॉडल की तरह पेश करना चाहती है कि हमने स्टेट्स में ये करके दिखाया है। उन्होंने छत्तीसगढ़ में किसानों को सुविधाएं दी, उनसे आ, उनका उत्पाद खरीदा, बढ़े हुए दामों पे खरीदा।
नहीं खरीदा, हाँ, बोनस देके
तो ये दरअसल एक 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 शो पीस था कि हमने जहां हमको सत्ता में जाने का मौका मिला, सत्ता में रहने का मौका मिला, हमने वो किया है।
दिखाना। जी।
उन्होंने मध्य प्रदेश में भी आते आते कर्ज माफ करने की बात की थी, कुछ कर्ज माफ भी किए थे, वो उस राह पे चल रहे थे मध्य प्रदेश में, उनकी सरकार चली गई, फिर वो कह रहे हैं कि हम कर्ज माफी करेंगे।
हम्म। मक्का माफी करेंगे।
इसी तरीके से राजस्थान में दोबारा वापसी के लिए, और अगर ये सक्सेसफुल होता है तो इनके पास ये कहने के लिए होगा कि ये तमाम चीजें हम अपने स्टेट्स में कर रहे हैं। और आज की तारीख में कर्नाटक जैसे बड़े राज्य में इनकी सरकार है, अगर राजस्थान ये रिटेन कर लेते हैं तो राजस्थान बड़ा राज्य है, छत्तीसगढ़ भी मतलब आ, सीट्स के लिहाज से नहीं, लेकिन क्षेत्रफल के हिसाब से कोई छोटा राज्य नहीं है।
जी। अभी फिलहाल की स्थिति में तो हाँ।
तो ऐसे में वो एक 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 प्लान रखना चाहते हैं टेबल पे, शोकेस करना चाहते हैं अपनी उपलब्धियों को कि किसानों के लिए हम क्या करना चाहते हैं, और वो आउटस्मार्ट करना चाहते हैं bjp को। bjp को इसकी चिंता है और इसीलिए आप देखते हैं कि उनकी उनके घोषणा पत्र में किसानों के लिए भी कुछ वादे हैं और वो बढ़ चढ़ कर हैं, और जिसमें सबसे बड़ा है जो सीधा पैसा देने की बात है कि 6000 आपको केंद्र देती है, 6000 हमारी तरफ से।
हम्म, देने की बात कही। सर एक लास्ट सवाल मेरा और रहेगा कि इस बार का चुनाव खासकर इन तीन राज्यों पर है, इंटरेस्टिंग हुआ है। जैसे पहले राजस्थान की अगर ले ले तो पाँच सौ रुपए में गैस सिलेंडर देते थे, bjp ने अनाउंस किया साढ़े चार सौ में देंगे, कांग्रेस आज बोल रही है चार सौ में देंगे। नौकरियों के लिए कांग्रेस बोल रही है कि चार लाख पांच साल में सरकारी नौकरी देंगे, दस लाख का स्वरोजगार, मतलब बेसिकली दस लाख नौकरी आपको देंगे। bjp भी नौकरियों की बात कर रही है। तो ऐसा कहें कि अब सच में राज्य के चुनाव में अब मुद्दों पे ही बात होने वाली है। ये क्या
ये बड़ा वेलकम स्टेप है, मुझे लगता है कि ये लोकतंत्र के लिए बड़ा अच्छा साइन है कि आप अब युवाओं के बारे में बात कर रहे हैं।
जी।
उनके रोजगार नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं। आप किसानों को उनके हाथ में क्या मिलना चाहिए, कितना मिलना चाहिए, आप इसकी बात कर रहे हैं। आप महिलाओं के अकाउंट में, महिलाओं की, की, की जेब में भी पैसे जाने चाहिए, उसकी बात कर रहे हैं।
जी।
पढ़ाई लिखाई बच्चों की हो और ग्रेजुएशन तक पढ़ाई लिखाई कैसे हो, इसकी चिंता सरकार करे, इसकी बात कर रहे हैं।
सुनिश्चित कर रही है।
आप 25 लाख का जो बीमा है उसको बढ़ाकर 50 लाख करने की बात कर रहे हैं।
बीमा पचास लाख कर रहे हैं। हाँ, ये सबसे बड़ा स्टेप।
तो ये सब पीपल सेंट्रिक योजनाएं हैं। और अगर ये डिस्कोर्स में होता है,
जी।
अगर ये आपकी चर्चा के केंद्र में है, चुनावी चर्चा के केंद्र में है, तो ऐसा लगता था एक जमाने में हाल फिलहाल तक कि लोगों को इसको केंद्र में लेकर आना पड़ेगा कि हमारे मुद्दे हैं।
जी।
लेकिन अब शायद राजनीतिक दलों को फोर्स होना पड़ रहा है कि वो नौकरियों की बात कर रहे हैं, वो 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 गैस सिलेंडर की बात कर रहे हैं, उनको ये पिंच करने लगा है कि गैस सिलेंडर महंगा है।
गैस सिलेंडर की महंगाई। मैं बिल्कुल।
और ये कंपटीशन अगर हेल्दी कंपटीशन हो कि कितने का सिलेंडर मिलना चाहिए, 500 का मिल रहा है, किसी ने 450 में bjp ने कह दिया तो कांग्रेस अब कह रही है हम 400 में देंगे।
चार सौ चार सौ में देंगे।
कांग्रेस सोच रही होगी कि चूंकि उसने 500 में करके दिखाया है तो लोगों का विश्वास होगा कि भाई 500 में तो इसी ने दिया, 400 में, 400 में भी देगा।
पाँच सौ में चार सौ में दे दे। जी।
अब इसकी इसकी इसके इकोनॉमिक इंप्लीकेशंस को बाद में समझा जाए और राजनीतिक दलों को एक बार चुनाव आयोग ने भी कहा है कि यह बताना चाहिए कि कैसे करेंगे, उस पर अलग से एक चर्चा हो कि ये इसका इसका इसमें फिस्कल प्रूडेंस कितना है, कितना कितना आर्थिक सोच इस पे लगाई गई है, हम कर सकते हैं कि नहीं, कि सिर्फ कर्जा लेके घी पीने वाली जो बात है, हाँ, वो वो हो रहा है।
अब समझा जाएगा, हाँ। हम्म हम्म। हम्म, जी।
सभी सभी स्टेट्स पे कर्जा बढ़ रहा है, सेंटर पे भी कर्जा बढ़ रहा है, तो क्या हम एक ऐसी इकोनॉमी की तरफ जा रहे हैं जो वायबल नहीं है?
हम्म बढ़ रहा है। डेवलप।
इस पे चर्चा इतर हो सकती है, लेकिन उन लोगों को जो लोग नीडी हैं उनको अगर सस्ते दामों पे शिक्षा मिले, रोजगार की बात होने लगे, खेती किसानी करने वालों को उनके उन, उनको उनके उत्पाद की का माकूल दाम मिलने लगे, कीमत मिलने लगे, तो ये सब ऐसी चीजें हैं जिसको देखकर ऐसा लगता है कि लोकतंत्र में दरअसल इसी पे चर्चा होनी चाहिए और इसमें कंपीट करना चाहिए एक दूसरे को, और एक ऐसा ऑल्टरनेट गवर्नेंस का एक मॉडल सामने रखना चाहिए।
जी। दाम मिले। होनी चाहिए। मॉडल तैयार करना
जो सरकार में है तो विपक्ष रखे, जो विपक्ष में है तो सरकार उनके लिए सामने चैलेंज रखे कि हमने ऐसा करके दिखाया, आप करके दिखाओ। ये एक हेल्दी कंपटीशन हो, फिर टीम इंडिया की तरह बात होगी जिसकी नरेंद्र मोदी ने कल्पना की थी। जब वो आए थे तो उन्होंने टीम 11 की बात की थी कि हम सब लोग मिलकर खेलेंगे।
हम्म।
तो स्टेट और सेंटर में आपस में स्टेट्स में भी वो प्रतिस्पर्धा अगर होती है और इन चीजों को लेकर होती है, रोजगार को लेकर, युवाओं को लेकर, शिक्षा को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर, जो हमारे बुनियादी सवाल हैं, तो मुझे लगता है कि लोकतंत्र को ये और जीवंत करता है।
मतलब बेसिकली ये तो हो चुका है इस विधानसभा चुनाव में कि अब मुद्दों पे बात हो रही है। गैस सिलेंडर के दाम सरकार को पता चल गया है कि लोगों के लिए बहुत भारी पड़ रहा था, किसान परेशान थे, उनको उनके अनाज का, उनके फसल का सही दाम नहीं मिल रहा था, युवाओं को शिक्षा नहीं मिल रहा था, रोजगार नहीं मिल रहा था, व्यापारियों के पास व्यापार करने के लिए पैसा नहीं था। कम से कम इन सब चीजों पे तो बात हो रही है। लगता है यूपी बिहार तक भी ये बातें पहुंचेगी जब शायद वहां पे विधानसभा चुनाव पहुंचे, बट बहरहाल राजस्थान में तो फिलहाल यही हो रहा है। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आगे कुछ अपडेट आएगी तो हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे।